Hello friends, welcome to my YouTube channel A K future study point. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है JAC board class 12th chemistry का 15 चैप्टर polymers, यानी कि जिसको हम बहुलक के नाम से भी जानते हैं, का most important subjective question. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जो हमारा term 2 exam है उसमें जो ये चैप्टर है बहुलक, इससे subjective question पूछे जाएंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं पॉलीमर चैप्टर के most important subjective question जो संभवतः है और जो हमारे प्रीवियस ईयर्स है उसका भी है, यानी कि जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर संभवतः, और जो भी सेट्स में क्वेश्चन है, यानी जो हमारा पांचों सेट्स है chemistry का, उसमें भी जो हमारा संभवतः क्वेश्चन है उसका सोल्यूशन इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल में हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। और फ्रेंड्स, हमने chemistry, बायोलॉजी और फिजिक्स का ऑलरेडी सारे सेट का सोल्यूशन कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, सारा सेट का सोल्यूशन किया हुआ है अच्छे तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इसके फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को, polymers के कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा है कि बहुलक क्या है तथा बहुलीकरण किसे कहते हैं। बहुलक चैप्टर है तो इसमें ऑलरेडी पूछ सकता है कि बहुलक है तो आखिर बहुलक हम कहते किसको हैं, और जो बहुलक है वो उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, यानी कि बहुलीकरण प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, इसको क्वेश्चन पूछा है। तो चलिए देखते हैं इसके सबसे पहले हम बहुलक किसे कहते हैं। तो कई निम्न आणविक द्रव्यमान वाले एक ही प्रकार या भिन्न प्रकार के छोटे अणुओं का संयोज संयोग से बने उच्च आणविक द्रव्यमान वाले यौगिक को हम बहुलक कहते हैं। ऐसे भी यहाँ समझ में आ रहा है कि बहुलक यानी कि बहु यानी कि अधिक मात्रा में है, बहु माने बहुत मात्रा में है। तो यहाँ पर बोला ना कि बहुलक क्या है, बहुलक में कह रहा है कि इसमें कई निम्न यानी कि संख्या कितना भी हो उसमें क्या करें कि कई निम्न आणविक द्रव्यमान वाले यानी कि छोटे छोटे आणविक द्रव्यमान वाले एक ही प्रकार के, मान लीजिए एक ही प्रकार के हैं, कुछ किसी चीज़ का टुकड़ा या अलग अलग प्रकार के हैं, दोनों को अगर हम अणुओं को संयोजन करेंगे यानी कि दोनों को मिलाएंगे तो हमारा एक क्या बनेगा, एक अधिक उच्च आणविक द्रव्यमान वाले, अगर दोनों को मिलाएंगे तो द्रव्यमान बढ़ेगा, द्रव्यमान वाले हमारा यौगिक का निर्माण होगा। तो इस यौगिक को हम क्या कहेंगे, बहुलक कहेंगे। इस यौगिक को क्या कहेंगे, जो हमारा निर्माण होगा यौगिक उसको हम बहुलक कहेंगे। या अब यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर क्या है कि यहाँ निम्न आणविक द्रव्यमान वाले छोटे अणु को हम एकलक कहते हैं और एकलक से बहुलक निर्माण की प्रक्रिया को हम बहुलीकरण कहते हैं। यानी कि हमने आपको बताया कि छोटे छोटे अणु को मिलाया और उसको हमने संयोग कराया, संयोजन किया, दोनों को आपस में जोड़ दिया, दो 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 छोटे छोटे अणुओं को अलग अलग प्रकार के, तो हमारा एक अधिक मात्रा में उच्च आणविक द्रव्यमान वाले यौगिक बना। तो जो उच्च आणविक द्रव्यमान वाले यौगिक बनाना, इसको हम क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं। और जो छोटे छोटे अणु थे उसको हम एकलक कहते हैं। और जो ये हमारा प्रक्रिया था उसको हम बहुलीकरण कहते हैं। समझ में आया? तो ये हमारा इसका था आंसर, राइट आंसर। अब यहाँ पर उसी को हमने एग्जाम्पल में दे दिया कि एकलक है, एकलक में यहाँ एन क्यों दिया है, क्योंकि यहाँ पर कई निम्न आणविक द्रव्यमान है, यानी कि यहाँ एकलक की संख्या एन है, कितना भी हो सकता है, लाखों करोड़ों कितना भी हो सकता है। उसका हम बहुलीकरण किए, यानी कि एकलक से बहुलक बनाए तो उस प्रक्रिया को बहुलीकरण किए, और जब हम इन आपस में सबको जोड़ दिए तो हमारा एक नया प्राप्त हुआ यौगिक, उसको हम बहुलक कहते हैं।
उसी तरह से यहाँ पर एग्जाम्पल दे दिया है। एग्जाम्पल मान लीजिए यहाँ पर इथेन क्या है, इथेन ये बहुलक एकलक है, इथेन क्या है, एकलक है, जिसका फॉर्मूला होता है C H two double bond C H two. अब यहाँ पर देखिए इसका हम पॉलीमरेशन किए, क्या किए, पॉलीमर पॉलीमरेशन यानी कि उसका बहुलीकरण किया, तो हमारा क्या बन गया, पॉलीथीन या पॉलीइथाइलिन। अब यहाँ पॉलीइथाइलिन या पॉलीथीन क्या बन गया, ये हमारा बहुलक बन गया, यानी कि जो हमारा इथेन था एकलक, इसको इंग्लिश में हम मोनोमर कहते हैं। हमने बताया था आपको पिछले क्वेश्चन में, पिछले चैप्टर में कि जो पिछला वीडियो था उसमें कि कोई भी टॉपिक याद करना तो उसका इंग्लिश जरूर याद करना, क्योंकि इंग्लिश ही आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर एकलक को हम मोनोमर कहते हैं और जो बहुलक होता है उसको हम पॉलीमर कहते हैं। तो ये आपका याद अच्छा हो जाएगा। अब यहाँ पर यहाँ पर देखिए हमने नोट पॉइंट लिखा कि यहाँ इथेन, इथेन क्या है यहाँ पर, यहाँ पर इथेन मोनोमर है, यानी कि इथेन एकलक है, ठीक है। और जो हमारा पॉलीथीन ये बना या पॉलीइथाइलिन बना, ये हमारा क्या है, पॉली पॉलीथीन, ये हमारा क्या है, एक पॉलीमर है, यानी कि ये बहुलक है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पूछ दिया है ये वन मार्क्स में कि पॉलीथीन का मोनोमर क्या है और पॉलीथीन का पॉलीमर क्या है, यानी कि पॉलीथीन का एकलक और बहुलक लिखें। तो पॉलीथीन का एकलक क्या हमारा है, इथेन है। तो अभी तो हमने तुरंत देखा कि पॉलीथीन का एकलक था हमारा इथेन। अब बोला कि पॉलीथीन का पॉलीमर क्या है, पॉलीथीन का भी पॉलीमर, पॉलीथीन का भी बहुलक बताएं, यानी कि अगर हम पॉलीथीन से क्या क्या बना सकते हैं, तो पॉलीथीन से हम क्या बना सकते हैं, पीवीसी पाइप, प्रोटीन, सेल्यूलोज, ये सर हमारा था क्या है, पॉलीथीन से पॉलीमर, ये हमारे इसका एग्जाम्पल है, PVC pipe, protein, cellulose, natural rubber, ये हमारा क्या है, पॉलीविनाइल क्लोराइड बहुलक का उदाहरण है। ये सब हमारा क्या है, बहुलक का उदाहरण है, पॉलीथीन के बहुलक का, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कि बहुलक क्या है, बहुलीकरण किसे कहते हैं, इसका कुछ एग्जाम्पल था। तो ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, ये भी क्वेश्चन आ सकता है थ्री मार्क्स में, क्वेश्चन ये आएगा जरूर आएगा। क्वेश्चन करा है कि प्राकृतिक रबड़ किसे कहते हैं, इसे प्राप्त करने के लिए संक्षिप्त में वर्णन दें, यानी कि प्राकृतिक रबड़ क्या है इसको परिभाषित करें और ये कहाँ से हमें प्राप्त होता है उसको भी लिखना है, ठीक है। तो देखते हैं प्राकृतिक रबड़ कहते किसको। तो यह प्रकृति में पाया जाने वाला प्रमुख पॉलीमर है जो मुख्य रूप से रबड़ के वृक्षों से प्राप्त होता है। हम रबड़ कहाँ से प्राप्त करते हैं, तो रबड़ का हमारा एक स्पेशल वृक्ष होता है, उसको हम रबड़ से, उसी से हम क्या करते हैं, रबड़ को प्राप्त करते हैं, ठीक है। और ये प्रकृति में पाया जाने वाला प्रमुख पॉलीमर है, या क्या है, बहुलक है, ठीक है। तो ये तो हमारा था प्राकृतिक रबड़। अब इसे प्राप्त करने का संक्षिप्त में वर्णन दें कि इसको प्राप्त कैसे करते हैं। तो इसकी प्राप्ति रबड़ के वृक्षों से छेद करने पर उसमें से दूध जैसा सफ़ेद द्रव निकलते हैं, जिसे हम लेटेक्स या लेटेक्स कहते हैं, ठीक है। तो अगर आपने देखा होगा, छोड़ो आपको, आपने तो देखा नहीं होगा कि रबड़ का वृक्ष कैसा होता है, लेकिन आप गेस करो, आपने बरगद का पेड़ देखा होगा, ठीक है, बरगद का पेड़ देखा होगा या और किसी का पेड़ देखा होगा, तो जब आप उसमें कट करते हो ना बरगद के पेड़ में, तो सफ़ेद उजला द्रव निकलता है, लिक्विड टाइप का दूध जैसा। तो उसी तरह से क्या होता है ना कि रबड़ के वृक्ष में भी ऐसा होता है, और उसी द्रव द्रव को हम क्या कहते हैं, जमा कर लेते हैं। तो उसी से क्या बनता है हमारा थी लेटेक्स, जिसी को हम क्या कहते हैं, लेटेक्स कहते हैं, जो उजला द्रव होता है उसको हम लेटेक्स कहते हैं। और इसी लेटेक्स से हम प्राकृतिक रबड़ का निर्माण करते हैं। जो लेटेक्स प्राप्त होता है उसमें 30 से 40 परसेंट रबड़ होता है। जो हम लेटेक्स यानी कि जो हम रबड़ के पेड़ से जो दूध जैसा सफ़ेद द्रव प्राप्त किए हैं उसमें 30 से 40 परसेंट रबड़ की मात्रा होती है, ठीक है। अब क्या करता है कि इसमें बाहर से जल मिलाकर 10 से 20 परसेंट तनु कर लिया जाता है। यानी कि आपने देखा हो कि उस वो जो निकलता है वो बहुत ही सांद्र होता है, यानी कि बहुत ही इसकी मात्रा बहुत अधिक होती है और सांद्र होता है बहुत अधिक में। तो ये बोला है कि जो उसको बाहर निकालते हैं ना तो उसमें 10 या 20 परसेंट जल मिला करके उसको हम पतला कर लेते हैं, लेकिन तनु कर लेते हैं। तत्पश्चात इसमें एक परसेंट एसिटिक एसिड डालने पर रबड़ स्कंदित हो और प्राकृतिक रबड़ प्राप्त हो जाता है। यानी कि अगर हम पेड़ से डायरेक्ट निकाल लेते हैं ना, डायरेक्ट निकाल लेते हैं द्रव, तो हमारा नहीं बनेगा। वो हमारा क्या होगा, वो हमारा पॉली जो रबड़ है वो नहीं बनेगा। उसको निकालेंगे, उसमें 10 से 20 परसेंट जल डालेंगे, एक परसेंट उसमें एसिटिक एसिड डालेंगे, तब हमारा क्या होगा, प्राकृतिक रबड़ का मुख्य रूप से निर्माण हो जाए। अब क्या है, यहाँ पर पॉली आइसोप्रीन है, या प्राकृतिक रबड़ का एग्जाम्पल है पॉली आइसोप्रीन। अब यहाँ पर देखते हैं हम कि पॉली आइसोप्रीन क्या है, यह हमारा पॉली आइसोप्रीन इसका एग्जाम्पल था। यहाँ पर देखेंगे हम पॉलीमरेशन यानी बहुलीकरण कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम आइसोप्रीन का बहुलीकरण कर रहे हैं। आइसोप्रीन को हम क्या लिख सकते हैं, इसका आईयूपीएसी नाम two methyl buta one three diene, ठीक है। अगर इसका हम पॉलीमरेशन करेंगे यानी कि बहुलीकरण करेंगे तो हमारा बन जाएगा पॉली आइसोप्रीन। क्या बनेगा, पॉलीमर से पॉली आइसोप्रीन। यहाँ पर एक लग था पॉली आइसोप्रीन और यहाँ पर बन गया बहुलक पॉली आइसोप्रीन। आइसोप्रीन का फॉर्मूला होता है हमारा H two S double bond C single bond C H double bond C H two, यहाँ नीचे होता है सी एच थ्री। एन लगा हुआ है क्योंकि इसके अनेकों अणु मिल करके पॉलीमर के निर्माण किए, तो यहाँ पर बन गया C H two single bond C double bond C H single bond C H two, बट्टे में नीचे में क्या बन गया इसके सी एच थ्री, तो ये हमारा बन गया पॉली आइसोप्रीन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में बोल रहा है कि प्राकृतिक रबड़ अधिक उपयोगी क्यों नहीं होता, इससे उपयोगी बनाने के लिए क्या करना चाहिए। अब बोल रहा है कि भाई हमने प्राकृतिक रबड़ निकाला था, ठीक है, तो उसमें कितना था प्राकृतिक रबड़ की मात्रा, चालीस, तीस से चालीस परसेंट था, ठीक है। अब तीस से चालीस परसेंट है तो ये तो हमारा अधिक उपयोगी है नहीं। अगर इसमें हम क्या किए दस से बीस परसेंट जल मिला दिए, ठीक है, और जल मिलाए एक परसेंट एसिटिक एसिड मिलाए तो हमारा प्राकृतिक रबड़ प्राप्त हुआ। तब यहाँ बोला ना कि जो प्राकृतिक रबड़ है वो अधिक उपयोगी नहीं हो पाता है, क्यों नहीं हो पाता है और इसको उपयोगी बनाने के लिए हम क्या कर लेते हैं। मान लीजिए प्राकृतिक रबड़ हम प्राप्त किए, हमारा अच्छा उपयोगी नहीं है, तो इसको हम अधिक उपयोगी बनाने के लिए इसमें क्या करेंगे, इसमें कौन सी और अशुद्धि, इसमें कौन सी और पदार्थ का मिश्रित करेंगे। तो ये बोला कि प्राकृतिक रबड़ रबड़ का कच्चा रूप है जो अधिक उपयोगी नहीं होता।
जो प्राकृतिक रबड़ है वो रबड़ का कैसा रूप है? कच्चा रूप है, जो अधिक उपयोगी नहीं होता है क्योंकि वह उतना मजबूत व लचीला नहीं होता। यह कम ताप पर ही मुलायम हो जाता है तथा शीघ्र ही कठोर होकर भंगुर पदार्थ में बदल जाता है। इसे उपयोगी बनाने के लिए गंधक की अल्प मात्रा के साथ गर्म किया जाता है। इस प्रक्रिया को हम रबड़ का गंधकीकरण कहते हैं। देखिए क्वेश्चन ऐसे ही पूछ सकता है कि रबड़ का गंधकीकरण आप क्या क्या समझते हैं, रबड़ के गंधकीकरण को समझाएं। तो यहीं पर बोल रहा है कि जो हम प्राप्त किए ना, जो हम प्राप्त किए 30 से 40 परसेंट रबड़ को, वो हमारा अधिक उपयोगी नहीं होता है क्योंकि वो कम ताप पर भी अपना स्थायी रूप को बदल देता है। तो उसको हम लच और लचीला भी नहीं होता है, तो हम उसको लचीला बनाने के लिए जो हम पेंसिल के साथ रबड़ यूज करते हैं वैसा बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें गंधक की मात्रा को मिलाकर उसको गर्म करते हैं और उसमें गंधकीकरण की प्रक्रिया करते हैं। तो जो हमारा बनता है उसी को हम, इसी को हम कहते हैं गंधकीकरण। ठीक है, नीचे क्वेश्चन वो भी पूछ दिया कि रबड़ के गंधकीकरण से आप क्या समझते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जरूर आएगा आपको टू मार्क्स या थ्री मार्क्स में। बोला कि प्राकृतिक रबड़ को गंधक के साथ मिलाकर गर्म करने की प्रक्रिया को गंधकीकरण कहते हैं। हमने अभी थोड़ा आपको बताया कि रबड़ को गंधक के साथ मिलाकर गर्म करने की प्रक्रिया को हम गंधकीकरण कहते हैं। इस प्रक्रिया में प्राप्त रबड़ अधिक उपयोगी, मजबूत और लचीला के साथ साथ ऊष्मारोधी भी होता है। जो हमारा प्राकृतिक रबड़ था वो कम ऊष्मारोधी था, कम लचीला था, तुरंत भंगुर हो जा रहा था, यानी कि वो थोड़ा सा कम उपयोगी था, उतना लचीला था नहीं जितना हम उपयोग करना चाहते थे। तो उसको हम अधिक उपयोगी करने के लिए हमने उसमें गंधक मिलाया, यानी कि सल्फर मिलाया, और उसको हम ऊष्मारोधी और साथ साथ लचीला और मजबूत भी बना दिए। तो ये हमारा कहीं ना कहीं अच्छा उपयोगी था। अब यहाँ पर देखते हैं कि सबसे पहले गंधकीकरण प्रक्रिया को अपनाया कौन से वैज्ञानिक ने थे। तो बोला कि सर्वप्रथम गुड़ इत्थर, यानी कि इसका इनका नाम है, जो वैज्ञानिक है इनका नाम है गुड़ इत्थर। गुड़ इत्थर नाम के वैज्ञानिक थे। इन्होंने अठारह सौ नवा अठारह सौ निन्यानवे में अठारह सौ निन्यानवे में रबड़ को गंधक के साथ गर्म किए थे। यानी कि यही जो वैज्ञानिक हैं गुड़ इथर, इन्हीं इन्होंने ही अठारह सौ निन्यानवे में सबसे पहले रबड़ को गंधक के साथ मिला करके गर्म किए थे। यानी कि गंधकीकरण प्रक्रिया को सबसे पहले किन कौन से वैज्ञानिक ने किए थे? गुड़ इथर। कब? अठारह सौ निन्यानवे में। तो ये हमारा था क्वेश्चन नंबर मोस्ट इंपॉर्टेंट गंधकीकरण से आप क्या समझते हैं रबड़ के। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, प्राकृतिक रबड़ का उपयोग। ठीक है, हमने प्राकृतिक रबड़ प्राप्त कर लिया तो इसका उपयोग क्या कर सकते हैं। ये थोड़ा सा अच्छा सा पिक्चर नहीं आ पाया तो इस पर आपको ध्यान नहीं देना, मैं बताता हूँ। तो गंधकीकृत रबड़ का उपयोग दस्ताना बनाने में होता है। जो हम प्राकृतिक रबड़ का उपयोग किए उसका तो उपयोग दस्ताना में नहीं होगा, तो हम क्या कर देंगे ना कि प्राकृतिक रबड़ गंधकीकृत भी है कि जिसको हमने गंध के साथ गर्म किया तो भी तो हमारा प्राकृतिक रबड़ है, लेकिन हम उसके साथ और कुछ मिला दिए यानी गंधक मिला दिए तो भी हमारा प्राकृतिक रबड़ ही है। तो वही करा कि प्राकृतिक रबड़ का उपयोग बताएं। तो गंधकीकृत रबड़ का उपयोग दस्ताना बनाने में होता है, रबड़ बैंड, रबड़ की नली बनाने में यानी कि रबड़ की पाइप बनाने में, कठोर रबड़ का उपयोग टायर तथा वाहक के पट्टा बनाने में भी किया जाता है। जो पट्टा होता है या टायर होता है, जो ट्रक वगैरह साइकिल वगैरह के टायर होते हैं, उसमें भी क्या करते हैं हम रबड़ का ही उपयोग करते हैं। तो ये सारा हमारा इसका एग्जाम्पल था। ऐसे पूछ सकता है कि रबड़ का एक उपयोग दे, वन मार्क्स में पूछ सकता है ना कि रबड़, प्राकृतिक रबड़ का एक एग्जाम्पल दे या प्राकृतिक रबड़ का एक उपयोग दे, तो हम लिख देंगे कि इसका उपयोग रबड़ के दस्ताना बनाने में होता है, या रबड़ बैंड, या कह सकते हैं रबड़ की नली बनाने में, या कठोर रबड़ का उपयोग टायर एवं वाहक के पट्टा बनाने में किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट को चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर बोला है कि बहुलीकरण के आधार पर बहुलक के दो प्रकार होते हैं। क्वेश्चन बोला कि बहुलीकरण के आधार पर बहुलक के दो प्रकार होते हैं। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि बहुलीकरण के आधार पर बहुलक के प्रकार को लिखें, या पूछ सकता है कि योगशील बहुलक को परिभाषित करें, संघनन, संघनन बहुलक को परिभाषित करें, संघनन बहुलीकरण प्रक्रिया को परिभाषित करें। तो ये जो हमारा क्वेश्चन है ना, ये आया था सेट्स में। एक सेट हमको याद नहीं है कौन सा सेट्स, बट सेट में आया था कि योगशील बहुलीकरण प्रक्रिया को समझाएं। ठीक है, तो आप देख लेना वहाँ से। तो यहाँ पर देखते हैं कि बहुलीकरण आधार पर बहुलक के दो प्रकार होते हैं। फर्स्ट में बोला है कि योगशील बहुलक और सेकंड में संघनन बहुलक। तो फर्स्ट में देखते हैं, फर्स्ट में योगशील बहुलक क्या होता है। तो योगशील बहुलक क्या है और इसके योगशील बहुलीकरण क्या है। तो योगशील बहुलीकरण मुख्यतः वैसे अणु के बीच होते हैं जिनमें द्विबंध युक्त प्रकार के अणु भाग लेते हैं। इससे प्राप्त बहुलक योगशील बहुलक कहलाते हैं। यानी कह रहा है कि वह योगशील बहुलक मुख्यतः वैसे अणु के बीच होते हैं जिनके क्या होता है, जिनके द्विबंध युक्त यानी कि द्विबंध युक्त प्रकार के अणु भाग लेते हैं और इससे प्राप्त इससे प्राप्त बहुलक को हम योगशील बहुलक कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर क्या है, पॉलीथीन, पॉलीथीन है, पीवीसी पाइप है, नियोप्रीन है, टेफ्लॉन है। तो ये सर आपका एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल अधिक पूछता है, कह देगा ना आपको ना कि योगशील बहुलक के एग्जाम्पल दे वन मार्क्स में, तो आप लिख देना polythene, PVC pipe, neoprene, Teflon. ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट पे चलते हैं संघनन बहुलक। अब बोला संघनन बहुलक क्या है, संघनन बहुलीकरण प्रक्रिया को बताएं। तो संघनन बहुलीकरण की प्रक्रिया में द्वि या बहुक्रियाशील अणु परस्पर संघनित होकर बृहत अणु का निर्माण करते हैं, जिसे संघनन बहुलक कहते हैं, और इस प्रक्रिया को हम संघनन बहुलीकरण कहते हैं। योगशील में क्या था, उसमें सिर्फ द्वि प्रकार यानी कि द्वि जो हमारा द्वि अणु थे, जो क्या होते थे हमारे पास यहाँ पर, यहाँ पर हमारे पास बोल रहा है कि जो हमारे पास द्विबंध युक्त है यही सिर्फ इसमें भाग ले सकते हैं, तो उसको हम योगशील कहते हैं। लेकिन इसमें क्या है ना, संघनन में कि द्विबंध भी ले सकते हैं और बहुबंध भी ले सकते हैं, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों मिल सकते हैं या एक भी मिल सकते हैं। तो हमारा क्या होता है, संघनन बहुलक का निर्माण होता है और जो ये प्रक्रिया होता है उसको हम संघनन बहुलीकरण कहते हैं। इस प्रक्रिया में इस जो अभिक्रिया विधि है उसमें द्वितीय उत्पाद के रूप में कुछ अणु बाहर निकलते हैं, जैसे H two O, N H three, H C L. अब बोल रहा है कि मान लीजिए हमने, हमने क्या किया, द्विबंध और बहुबंध के अणुओं को अयोगशील यौगिक को आपस में मिलाया, तो हमारा क्या हो गया, संघनन बहुलक का निर्माण हो गया। तो संघनन बहुलक के साथ एक और कुछ निर्माण होगा द्वितीयक पद उत्पाद, तो वही हमारा बोला कि द्वितीयक उत्पाद जल भी निर्माण हो सकता है यहाँ पर, H two O, H N H three भी निर्माण हो सकता है, एच सी एल भी निर्माण हो सकता है। यही बोल रहा है कि इसमें द्वितीयक अणु ये सारा निकलते हैं बाहर। अब एग्जाम्पल क्या है संघनन बहुलक का, पॉलिस्टर है, नायलॉन सिक्स है, नायलॉन सिक्स सिक्स है, ये सारा एग्जाम्पल है। और हाँ, यहाँ पर भी एक नोट पॉइंट हमने लिख दिया है नायलॉन सिक्स सिक्स का। ये भी क्वेश्चन पूछा था सेट्स में, वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछा था कि नायलॉन सिक्स सिक्स का एग्जाम्पल बताएं, तो हमारा होगा नायलॉन सिक्स सिक्स का उपयोग मछली पकड़ने वाले जाल में, पैराशूट में, ब्रश में, जिससे हम दांत साफ करते हैं ब्रश आदि में होता है उपयोग। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है ना कि नायलॉन सिक्स सिक्स का एग्जाम्पल दे या इसका उपयोग बताए, तो आप बोल देना कि नायलॉन सिक्स सिक्स का क्या उपयोग है, मछली पकड़ने वाले जाल में, पैराशूट में, जिसे क्या कहते हैं कूदते हैं ऊपर से हवाई जहाज से तो उसको पैराशूट लगाते हैं, तो वही पैराशूट में, ब्रश में, ये सारा में नायलॉन सिक्स सिक्स का उपयोग होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बोला है कि जैव निम्नीकरण बहुलक किसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव निम्नीकरण बहुलक किसे कहते हैं। वैसे बहुलक जो आसानी से ऑक्सीजन या जल से अभिक्रिया कर विघटित हो जाते हैं उसको हम जैव निम्नीकरण बहुलक कहते हैं। एक क्वेश्चन तो पूछा नहीं था, लेकिन एक क्वेश्चन मैंने देखा तो ये प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन में पूछा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट हमारा है। तो वैसे बहुलक जो आसानी से ऑक्सीजन और जल के साथ अभिक्रिया कर विघटित हो जाते हैं उसको हम जैव निम्नीकरण बहुलक के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका उपयोग मृदा प्रदूषण से बचाव के लिए किया जाता है। अब यह भी पूछ सकता है कि मृदा प्रदूषण से बचाव के लिए किस बहुलक का उपयोग करते हैं हम, तो हम लिख देंगे कि जैव निम्नीकरण बहुलक का। इसमें क्या एग्जाम्पल पी एच बी भी है, इसका नाम क्या है, poly B hydroxy butylaldehyde C O B hydroxy valerate. तो ये इसका एग्जाम्पल वेलेरिएट। यहाँ पर बोला है पी एच बी भी का एग्जाम्पल, ये इसका एग्जाम्पल है जैव निम्नीकरण का, ठीक है। तो ये आपको देख लेना, ये आपको वन मार्क्स में पूछ सकता है, टू मार्क्स में। अगर आप देखो तो यहाँ से आपको कितना मार्क्स का क्वेश्चन बन रहा है। डिफिनेशन लिखना है वन मार्क्स, एग्जाम्पल लिखना है यानी इसका उपयोग लिखना है टू मार्क्स, यहाँ पे भी मिलेगा वन मार्क्स, यहाँ भी मिलेगा वन मार्क्स। यही पूछेगा कि इसका एग्जाम्पल थे तो ये भी आएगा वन मार्क्स। ये भी पूछ सकता है कि इसके मृदा प्रदूषण से बचाव के लिए किस बहुलक का उपयोग कर सकते हैं, तो ये भी पूछेगा वन मार्क्स। तो एक दो तीन फोर मार्क्स आपका यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन। अब यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है ना कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा बहुलक है, जो अच्छा बहुलक होता है जैसे पीवीसी, तो ये, ये भी पूछ सकता है कि पीवीसी बहुलक का उपयोग बताए। तो हम यहाँ पर लिखेंगे पीवीसी बहुलक का क्या उपयोग है, विद्युत रोधी होने होने के कारण इसका उपयोग केबल तार यानी बिजली के तार के निर्माण में होता है। जैसे कि आप देख सकते हो कि अगर आप आपके घर में घर बन रहा है, मान लीजिए आपके यहाँ घर बन रहा है, तो उसमें पाइप जो उपयोग किया जाता है जो बाथरूम वगैरह में, तो उसको हम पीवीसी पाइप कहते हैं। या आप टंकी के पानी कहीं ले जाते हो तो जो पाइप का उपयोग करता है उसको हम पीवीसी पाइप कहते हैं। तार के कवर में जो उपयोग होता है उसको हम पीवीसी पाइप कहते हैं। तो ये सारा पीवीसी पाइप का उपयोग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन का क्या उपयोग है और इसका कैसे निर्माण होता है? तो इसका निर्माण टेट्राफ्लोरोइथेन का उच्च ताप एवं दाब पर अमोनियम पेरोक्सी सल्फेट के उत्प्रेरक की उपस्थिति में बहुलीकरण से होता है। यानी कि टेफ्लॉन का निर्माण कब होगा? जब हम टेट्राफ्लोरोइथेन को उच्च ताप एवं दाब पर अमोनियम पेरोक्सी सल्फेट के उत्प्रेरक की उपस्थिति में बहुलीकरण करते हैं तो हमारा क्या प्राप्त होता है? टेफ्लॉन प्राप्त होता है। यहाँ पर हमने उसी प्रक्रिया को लिख दिया। यहाँ पर टे, टेट्राफ्लोरोइथेन है जिसका सूत्र होता है C F two double bond C F two N. अब इसको हमने पॉली यहाँ पर लिखा है एमिनी अमोनियम पेरोक्सी सल्फेट, इसका फॉर्मूला क्या होता है? N H four S two O eight. ये हमारा एल्युमिनियम पेरोक्सी सल्फेट का फॉर्मूला है। अब इसमें क्या हमने पॉली पॉलीरेथिनेशन किया इसमें, यानी कि बहुलीकरण किया उच्च दाब और उच्च ताप पर, तो हमारा क्या हुआ? टेफ्लॉन का प्राप्त हुआ C F two single bond C F two. तो ये हमारा था टेफ्लॉन का उपयोग और टेफ्लॉन कैसे प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुलकों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीमर। यह बोला कि स्रोतों के आधार पर बहुलकों को कितने भागों में बांटा गया। क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि स्रोतों के आधार पर बहुलकों को कितने भागों में भागा बांटा गया भागों में। तो स्रोतों के आधार पर बहुलकों को दो भागों में बांटा गया है, प्राकृतिक बहुलक और संश्लेषित बहुलक। क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है कि जो हमारा नेचुरल पॉलीमर या प्राकृतिक बहुलक है उसको बताएं, और पूछ सकता है संश्लेषित बहुलक इसको भी बताएं, संश्लेषित पॉलीमर, तो ये भी पूछ सकते हैं आपको। तो आपको याद रख लेना है दोनों को। चलिए देखते हैं बहुलक क्या है, प्राकृतिक बहुलक। तो वे बहुलक जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं उसको हम प्राकृतिक बहुलक कहते हैं। जैसे कि हमारा प्राप्त हो रहा था रबड़, ये हमारा क्या था, ये प्राकृतिक बहुलक था। प्राकृतिक बहुलक पौधे या प्राणियों में उपस्थित रहते हैं, ये जीवित जीवित जीवन के लिए अति आवश्यक है। और पेड़ में जो हमारा द्रव होता है वो तो उस पेड़ के लिए बहुत आवश्यक है, और उसी से हम अपना क्या करते हैं, प्राकृतिक बहुलक को प्राप्त करते हैं। तो ये इसका एग्जाम्पल है। और क्या प्राकृतिक बहुलक का, प्रोटीन एक प्राकृतिक बहुलक है जिससे प्राणियों का अत्यधिक भाग निर्मित होता है। ठीक है, प्रोटीन भी एक प्राकृतिक बहुलक है जिससे प्राणियों का अत्यधिक भाग निर्मित हुआ है। और बोला कि न्यूक्लिक एसिड यानी न्यूक्लिक एसिड भी एक प्रकार का प्राकृतिक बहुलक है जो आणविक स्तर पर अनुवांशिकता के निर्धारण के लिए कार्य करता है। अब देखिए यहाँ पर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आ गया कि नहीं टॉपिक, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड में हमारा क्या है, प्राकृतिक बहुलक है। अगर आपसे पूछे कि प्राकृतिक बहुलक क्या है तो आप लिख देना कि वे बहुलक जो प्रकृति से प्राप्त होते हैं प्राकृतिक बहुलक कहलाते हैं, और फिर आप ये दोनों पॉइंट को लिख देना तो आपको तुरंत मिल जाएगा थ्री मार्क्स। उसमें जो कॉपी जांच करना वो एक मिनट भी नहीं सोचेगा, आपको तुरंत थ्री मार्क्स दे देगा, क्योंकि आपने लिखा ही ऐसा पॉइंट है ना कि आपको तुरंत थ्री मार्क्स मिल ही जाएगा। नेक्स्ट क्या है टॉपिक, संश्लेषित बहुलक।
ठीक है, तो वैसा बहुलक जिन्हें हम कृत्रिम रूप से प्रयोगशाला में बनाया जाता है उसको हम संश्लेषित बहुलक कहते हैं। संश्लेषित बहुलक यानी कि जिसको हमने अपने उपयोग के लिए, मनुष्य अपने उपयोग के लिए उसको स्पेशल रूप से प्रयोगशाला में बना रहा है, जिसको हम कहते हैं संश्लेषित बहुलक। जैसे क्या है, पीवीसी है, नायलॉन है, टेफ्लॉन है, पॉलीथीन है, बैकेलाइट है। अब पॉलीथीन थोड़ा ना प्राकृतिक बहुलक है, कहीं पेड़ से निकलता है, प्लास्टिक नहीं निकलता है। पीवीसी पेड़ कहीं पेड़ से निकलता है, नायलॉन कहीं पेड़ से निकलता है, टेफ्लॉन कहीं पेड़ से निकलता है, नहीं निकलता है। बैकेलाइट निकलता है, जो होता है हमारा क्या कहते हैं उसको, कुकर का हत्था जो ब्लैक कलर का होता है वो पेड़ से निकलता है, नहीं, उसको मानव ने अपने उपयोग के आधार पर उसको बांट दिया, उसको बना दिया, जिसको हम कहते हैं संश्लेषित बहुलक। संश्लेषित बहुलक का कुछ एग्जाम्पल था, क्या था, पीवीसी, इसका नाम है पॉलीविनाइल क्लोराइड। पीवीसी का पूरा नाम ये पूछ सकता है कि पीवीसी का पूरा नाम बताएं, तो पॉलीविनाइल क्लोराइड। इसे बनाने के लिए हम डाई बोनाई, डाई बोनाइल पेरोक्साइड विनाइल क्लोराइड की बहुलीकरण किया जाता है, यानी कि पीवीसी को बनाने के लिए हम डाई बोनाइल पेरोक्सी उत्प्रेरक की उपस्थिति में विनाइल क्लोराइड की बहुलीकरण किया जाता है, तो हमें क्या प्राप्त होता है, पीवीसी पाइप। और यहाँ पर देखिए विनाइल क्लोराइड का फॉर्मूला है C H two double bond N C H two double bond C H single bond L. इसको हमने किसको उपस्थिति में कराया, विनाइल, जो हमारा था यहाँ पर विनाइल पेरोक्साइड। अब यहाँ पर पेरोक्साइड का फॉर्मूला क्या था, विनाइल पेरोक्साइड का C six H five C O का होल ट्वाइस ओ टू, ये हमारा इसका फॉर्मूला है। इसका अगर हम पॉलीमरेशन करेंगे तो हमें प्राप्त होगा पीवीसी, जिसका फॉर्मूला होता है C H two single bond C H और कहता है सी एल। तो ये इसका फॉर्मूला है, कहीं ना कहीं हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा चैप्टर नंबर 15 यानी कि बहुलक। बहुलक का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमें सेट में भी पूछा गया था, या कहे तो यहाँ भी हमने बताया संभवतः, या जो हमें नेट द्वारा jac द्वारा पारित किया गया term 2 का सेट उसमें भी पूछा गया था, प्रीवियस ईयर में भी इस तरह क्वेश्चन पूछा गया था। तो यही सारा आपका क्वेश्चन देखिए कि हर बार जो क्वेश्चन है वो नया पैटर्न लाता नहीं है, नया क्वेश्चन लाता नहीं है, जो पिछले साल का पूछा ना, 2 साल 3 साल पुराना वाला सेट से ही क्वेश्चन को उठाता है jac board और उसी को दोबारा पूछेगा। हर साल थोड़ा ना एक नया क्वेश्चन बनाएगा, उसी क्वेश्चन को सिर्फ थोड़ा सा आगे पीछे क्वेश्चन को चेंज कर देगा और आपको क्वेश्चन पूछ देगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमारा यही होता है इंपॉर्टेंट कि हम पिछले सेट्स को रिवीजन करें, या अगर आपके पास पुराना सेट्स हो, पिछले साल का सेट्स हो, तो आप वहाँ से सेकेंड टर्म के जो एग्जाम के चैप्टर हैं उनके subjective question को छांट कर आप अपने से याद कर सकते हो। और हमने भी तो ऐसे भी हमने भी छांट कर आपको बता दिया। तो ये था हमारा पॉलीमर यानी बहुलक चैप्टर का most important subjective question. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल अपने चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और ऐसे ही सारे सेट का सोल्यूशन जानने के लिए और ऐसे ही सारे क्वेश्चन का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानने के लिए सब चैप्टर का चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।